Hello everyone, welcome to Currento Pedia. आज हम करेंगे 26 जनवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। इस वीडियो लेक्चर की पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम चैनल Currento Pedia को ज्वाइन करके डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या इस वीडियो के नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से भी इस वीडियो लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। हमारा पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पर्यटन दिवस या राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? National tourism day, national voters day कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 25 जनवरी को, 25 जनवरी को। और टूरिज्म डे क्यों मनाया जाता है? पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए, देश में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए टूरिज्म डे मनाया जाता है। और इस साल जो इसकी थीम थी ये थी देखो अपना देश, देखो अपना देश, ये थी इस साल की थीम। और इंटरनेशनल टूरिज्म डे यानी पर्यटन दिवस मनाया जाता है 27 सितंबर को, 27 सितंबर को। और नेशनल वोटर्स डे 25 जनवरी को क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इस दिन केंद्रीय चुनाव आयोग का गठन हुआ था। 25 जनवरी 1950 को केंद्रीय चुनाव आयोग का गठन हुआ था, इसलिए हम मनाते हैं 25 जनवरी को वोटर्स डे। और अगर हम ऑप्शंस को डिस्कस करें तो 24 जनवरी को मनाया जाता है वर्ल्ड गर्ल चाइल्ड डे, और जो international girl child, national girl child day मनाया जाता है वो मनाया जाता है 11 अक्टूबर को। 11 अक्टूबर को इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे और 24 जनवरी को वर्ल्ड गर्ल चाइल्ड डे। और 23 जनवरी को मनाया जाता है पराक्रम दिवस। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इस दिन नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्मदिन है। और इस साल जो हम मना, हमने मनाया है वो 125वां बर्थ एनिवर्सरी हमने सेलिब्रेट किया है। और 15 जनवरी को मनाया जाता है Indian army day, Indian army day. अगला क्वेश्चन है, broadcasting content complaints council B triple C की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो ये बन गई हैं गीता मित्तल, गीता मित्तल। और अगर आप करंट अफेयर फॉलो करते हैं तो आपको पता होगा कि गीता मित्तल ही जम्मू एंड कश्मीर की पहली चीफ जस्टिस थी, पहली महिला चीफ जस्टिस थी Jammu and Kashmir high court की। और ये अब बन गई हैं पहली महिला अध्यक्ष बी ट्रिपल सी की। और बी ट्रिपल सी क्या है? ये जो टीवी पे जितने भी कार्यक्रम प्रसारित होते हैं इंडिया में उनको मॉनिटर करता है, यानी उनकी निगरानी करता है कि कोई गलत कंटेंट तो टीवी पे नहीं प्रसारित किया जा रहा है। तो इसके अध्यक्ष हैं गीता मित्तल। और अगर हम ऑप्शंस को डिस्कस करें तो ये कहीं ना कहीं पहली महिला से रिलेटेड है, यानी जो सोमा मंडल है ये सेल की पहली महिला अध्यक्ष बनी। और जो भावना कांत है वो 26 जनवरी को fighter plane, fighter fire plane फायर फाइटर प्लेन उड़ाने वाली पहली महिला बनी है कौन? भावना कांत। और एम वीरलक्ष्मी जो कि हैं तमिलनाडु से, ये देश की पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर बनी, पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर। हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस स्पेस एजेंसी ने विशाल आकाशगंगा क्लस्टर एबल 370 की आश्चर्यजनक तस्वीर साझा की है? तो ये किसने किया है? ये किया है नासा ने, National Aeronautics and Space Administration, जिसका हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी में। डीसी का फुल फॉर्म है डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया। और नासा ने अभी हाल ही, नासा के एक अंतरिक्ष यात्री हैं जिनका नाम है केट रूबिन, केट रूबिन, और इन्होंने क्या किया है, अभी स्पेस में मूली को उगाया है, मूली को उगाया है। और जो ये मूली का जो वैरायटी थी इसको नाम दिया गया है plant habitat zero two, plant habitat zero two. और जो इसरो है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, इसका हेडक्वार्टर है बेंगलोर में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस कंपनी ने एक ही रॉकेट से 143 सैटेलाइट लॉन्च करके एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? 143 सैटेलाइट को लॉन्च किया है इन्होंने एक ही रॉकेट से। और ये जो पहला, इससे पहले जो रिकॉर्ड था वो था इसरो के नाम 104 रॉकेट को इन्होंने एक साथ में अंतरिक्ष में भेजा था। तो ये किया है स्पेस एक्स ने, स्पेस एक्स जिनके मालिक हैं एलॉन मस्क, एलॉन मस्क, और इनकी कंपनी ने किया है 143 सैटेलाइट लॉन्च एक ही रॉकेट से। और एलॉन मस्क की ही कंपनी है टेस्ला, जो कि अभी हाल ही में इंडिया में टेस्ला मोटर्स इन्वेस्ट करने वाली, जिसका हेडक्वार्टर बनेगा बेंगलुरु में, बेंगलुरु में। और एलॉन मस्क ही अभी हाल ही में बने थे दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति, दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति एलॉन मस्क ही अभी बने थे। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के द्वारा जेल पर्यटन शुरू करने की घोषणा की गई है? यानी जेल टूरिज्म को स्टार्ट करने वाला कौन सा राज्य है? तो ये है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र शुरू करेगा जेल टूरिज्म, और ये शुरू होगा येरवडा जेल से, जो कि है पुणे में। यहाँ पे जो टूरिस्ट होंगे उनको जेल की लाइफ को दिखाया जाएगा कि जेल में कैदी कैसे रहते हैं, किस तरह के रहते हैं, और क्या, अ, वहाँ पे जो सेल हैं वहाँ पे कैसे कैसे सेल हैं। तो ये शुरू किया है महाराष्ट्र की गवर्नमेंट ने। महाराष्ट्र के जो सीएम हैं वो हैं उद्धव ठाकरे, और जो यहाँ के गवर्नर हैं वो हैं भगत कोश्यारी, भगत कोश्यारी यहाँ के गवर्नर हैं और जिनको गोवा का भी एडिशनल चार्ज दिया गया। और गोवा महाराष्ट्र की जो कैपिटल है वो है मुंबई और इसका नाम 1995 में 1995 में बम्बई से मुंबई का चेंज कर दिया गया था और मुंबई शहर को ही कहते हैं सात टापुओं का शहर। सात टापुओं का शहर मुंबई को ही कहते हैं। और महाराष्ट्र में ही एशिया की सबसे पहली सबसे पहली सौर ऊर्जा से संचालित कपड़ा मिल का उद्घाटन किया गया था। कपड़ा मिल का उद्घाटन किया गया था महाराष्ट्र में ही। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्रीय बजट मोबाइल ऐप किसने लॉन्च किया है? केंद्रीय बजट मोबाइल ऐप को किसने लॉन्च किया है? तो ये किया है निर्मला सीतारमन ने। निर्मला सीतारमन ने, जो कि हैं फाइनेंस मिनिस्टर यानी वित्त मंत्री हैं, और ये हैं इनका, ये कर्नाटका से राज्यसभा सांसद है। कर्नाटका से राज्यसभा सांसद है और इस बार इंडियन हिस्ट्री में पहली बार ऐसा होगा कि एक फरवरी को डिजिटल बजट पेश किया जाएगा। डिजिटल बजट पेश किया जाएगा फरवरी में इस साल निर्मला सीतारमन जी के द्वारा। और निर्मला सीतारमन जी जो फोर्ब्स की लिस्ट आई थी, most powerful women, top hundred most powerful women की लिस्ट में इनकी जो रैंक थी वो थी 41 और नंबर वन पे थी जर्मनी की chancellor Angela Merkel. Angela Merkel number एक पे थी, दुनिया की सबसे शक्तिशाली। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने किसान आंदोलन में मारे गए किसानों के परिवार के सदस्यों को सरकारी नौकरी देने की घोषणा की है? जैसा कि आप सब जानते हैं कि किसान दिल्ली बॉर्डर पे प्रदर्शन कर रहे हैं। किसान जो तीन बिल थे, किसान बिल, उसको वापस लेने की मांग कर रहे हैं और उसमें काफ़ी किसानों की डेथ भी हुई है। तो उनके परिवार के एक सदस्य को सरकारी नौकरी देगा, ऐसा किसने कहा? ये कहा है पंजाब की गवर्नमेंट ने। पंजाब की गवर्नमेंट ने ये कहा है कि हम एक सदस्य को हम नौक, सरकारी नौकरी देंगे। और पंजाब को कहते हैं पाँच नदियों का शहर, पाँच नदियों का संगम या शहर। और ये कौन कौन सी पाँच नदियाँ हैं? ये नदियाँ हैं चिनाब, रावी, व्यास, सतलज और झेलम। चिनाब, रावी, ब्यास, सतलज और झेलम, ये पाँच नदियों का संगम कहते हैं पंजाब को। और पंजाब के जो सीएम हैं वो हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह और जो गवर्नर हैं वो हैं बीपी बदनौर। बीपी बदनौर यहाँ के सीएम हैं।
और जो पंजाब की कैपिटल है वो है चंडीगढ़। पंजाब की जो कैपिटल है वो है चंडीगढ़। और चंडीगढ़ में ही है रॉक गार्डन, रॉक गार्डन चंडीगढ़ में है। और जो रॉक रॉक गार्डन को बनाया था उन्होंने बनाया था नेक चंद ने, ये भी आपको याद रखना है। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में उड़ीसा के किस शहर में नेताजी बस टर्मिनल की आधारशिला रखी गई है? आधारशिला नेताजी बस टर्मिनल की, तो ये किया गया है कटक में। कटक क्यों किया गया है? क्योंकि सुभाष चंद्र बोस का जन्म स्थान कटक ही था। सुभाष चंद्र बोस जी का जन्म स्थान कटक है जो कि उड़ीसा में है। और अगर हम ऑप्शंस को डिस्कस करें तो भुवनेश्वर जो उड़ीसा की कैपिटल है, यहाँ पे एक फेमस स्टेडियम है, इसका नाम है कलिंगा, और कलिंगा में ही होगा world men's hockey world cup. World men's hockey cup होगा कलिंगा में 2023 में। और ये दो जगह पे होगा, एक कलिंगा स्टेडियम में होगा और एक राउरकेला, राउरकेला में होगा बीजू पटनायक हॉकी स्टेडियम में। और पुरी में ही है सूर्य मंदिर, सूर्य मंदिर जो कि उड़ीसा में है, ये भी आपको याद रखना है। और जो उड़ीसा के सीएम हैं वो है नवीन पटनायक, नवीन पटनायक। और जो गवर्नर हैं यहाँ के वो हैं गणेश लाल, गणेश लाल यहाँ के गवर्नर हैं। और यहाँ की काफ़ी सारी स्कीम्स चल रही थी, मो बस सेवा, मो साइकिल सेवा, यानी जितने भी मो सेवा हैं वो सारे उड़ीसा के हैं। और एक स्कीम चल रही थी जिसको आपको याद रखना है, कालिया और सुनेत्र स्कीम। सुनेत्र स्कीम, सुनेत्र स्कीम में यहाँ की गवर्नमेंट जितने भी लोग हैं उड़ीसा के उनको मुफ्त आई टेस्टिंग की सुविधा दे रही थी। मुफ्त आई टेस्टिंग की सुविधा उड़ीसा गवर्नमेंट दे रही थी सुनेत्र स्कीम के तहत। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय Railway की सबसे लंबी किस मालगाड़ी ने नया रिकॉर्ड बनाया? तो ये बनाया है वासुकी ने, वासुकी। इसमें हुआ क्या है कि पांच जो मालगाड़ी थे उनके डिब्बे को जोड़कर इसमें जोड़ दिया गया वासुकी में, और इसको बना दिया गया सबसे लंबी मालगाड़ी, जिसकी लेंथ थी तीन दशमलव पाँच किलोमीटर। इसकी लेंथ थी तीन दशमलव पाँच किलोमीटर, ये आपको याद रखना है। और इसने ट्रेवल किया था भिलाई से कोरबा तक, कोरबा तक जो इसका डिस्टेंस है 224 किलोमीटर, और इसने सात घंटे में ये ट्रेवल किया था। तो ये आपको याद रखना है, सात घंटे में ट्रेवल किया था। और जो Railway मिनिस्टर हैं अभी वो हैं हमारे पीयूष गोयल, पीयूष गोयल जो कि फोर्टी फोर्थ Railway मिनिस्टर है, फोर्टी फोर्थ। और आज़ाद भारत के जो पहले Railway मिनिस्टर थे वो थे जॉन मथाई। जॉन मथाई आज़ाद भारत के सबसे पहले Railway मिनिस्टर थे।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में पाकिस्तान के द्वारा किस परमाणु मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है? सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है तो ये किया गया है शाहीन मिसाइल का। शाहीन मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है। और ये इतना इम्पोर्टेंट क्यों है? क्योंकि जो इसकी रेंज है वो काफ़ी ज़्यादा है। इसकी जो रेंज है वो 2750 किलोमीटर है। 2750 किलोमीटर इसकी रेंज है, जो पाकिस्तान के द्वारा की गई सबसे किसी भी मिसाइल से ज़्यादा है। यानी सबसे हाईएस्ट जो रेंज है वो किसकी है? शाहीन थ्री की, शाहीन थ्री की। और पाकिस्तान की जो कैपिटल है वो है इस्लामाबाद। और जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो आप सब जानते हैं, इमरान खान। और यहाँ का जो राष्ट्रीय पेय है वो है गन्ने का जूस, गन्ने का जूस यहाँ का राष्ट्रीय पेय है। और पिछले क्वेश्चन में हम ये कौन से जोन में आता है आपको पता होगा, Railway में टोटल 18 जोन है। और ये जो वासुकी है कौन से जोन में बनी चली है, तो ये चली है S E C R, south east central railway ने किया है, जिसका हेडक्वार्टर है बिलासपुर झारखंड। इसका हेडक्वार्टर है बिलासपुर झारखंड। और एक बात और आपको बता दूं कि अगर आपसे पूछा जाता है कि भारत के पहले Railway मिनिस्टर कौन थे, तो आपको पता होना चाहिए कि ये थे आसिफ अली। लेकिन अगर वहाँ पे आज़ाद भारत का नाम जुड़ जाता है तो आप आंसर करेंगे जॉन मथाई को। और अगर हम ऑप्शंस को डिस्कस करें यहाँ पे, तो जो ओफेक है ये एक जासूसी उपग्रह था। जासूसी उपग्रह था किसका? इसराइल का। इसराइल का एक जासूसी उपग्रह है। और ये जो होप था ये एक मिशन था यूएई का, यूनाइटेड अरब अमीराट्स, जिसकी राजधानी है शारजाह। ये इनका एक मार्स मिशन था। मार्स मिशन, पहला मार्स मिशन था जिसका नाम था होप। और आर्टेमिस मिशन आप सब जानते हैं कि चंद्रयान मिशन है नासा का, और ये लॉन्च होगा 2024 में, 2024 में। और इस मिशन के तहत नासा पहली बार किसी महिला को भेजेगा चांद पे, किसी महिला को पहली बार चांद पे भेजा जाएगा आर्टेमिस मिशन के द्वारा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कल 27 जनवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स की वीडियो के साथ। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन आसानी से मिलती रहे और आप इसका लाभ उठाते रहें। धन्यवाद।